नमस्कार साथियों, Polytechnic Pathshala में आप सभी का स्वागत है। और सेकंड सेमेस्टर में BEE आपको पढ़ाया जा रहा है और इसमें चौथा चैप्टर आपको पढ़ाया जाएगा, Voltage_and_current_source। ठीक है, वोल्टेज और करंट सोर्स क्या होता है उसी के बारे में हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। सबसे पहले वोल्टेज सोर्स के बारे में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, वोल्टेज सोर्स एक ऐसी युक्ति है, एक ऐसी डिवाइस है जिसके आउटपुट टर्मिनल पर हमें वोल्टेज क्या होता है, मिलता है। या फिर वोल्टेज सोर्स एक ऐसी युक्ति है जो वोल्टेज का जनरेशन करती है, जो वोल्टेज को क्या करती है, जनरेट करती है, तो वो हमारा क्या होगा, वोल्टेज सोर्स होगा। ठीक है, तो ये उसका क्या हो गया, डेफिनेशन हो गया। अब जैसे वोल्टेज सोर्स हमारा एक आपका डीसी वोल्टेज सोर्स होगा और एक आपका एसी वोल्टेज सोर्स होगा। तो वह युक्ति जो डीसी वोल्टेज को क्या करती है, जनरेट करती है, या जिसके आउटपुट टर्मिनल पर हमें डीसी प्राप्त होती है, डीसी वोल्टेज प्राप्त होती है, उसे हम डीसी वोल्टेज सोर्स के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। ठीक है, और जब उसके टर्मिनल पर लोड को कनेक्ट करेंगे तो उसमें जो करंट फ्लो करेगी, डीसी करंट फ्लो करेगी या फिर डायरेक्ट करंट क्या करेगी, फ्लो करेगी। अगर आप डीसी बोल रहे हैं तो उसके साथ करंट आपको बोलना पड़ेगा। ठीक है, और अगर करंट आगे नहीं बोल रहे हैं तो आप डीसी अगर लिखेंगे तो कम समझ में आता है, उसको डायरेक्ट करंट हमें क्या करना पड़ता है, बोलना पड़ता है। तो डीसी का फुल फॉर्म हमारा होता है डायरेक्ट करंट। ठीक है, तो यहाँ पर हम डीसी वोल्टेज, डीसी वोल्टेज बोलेंगे और डीसी करंट बोलेंगे। अब कहें कि डायरेक्ट करंट होता है तो फिर करंट आगे क्यों लगाया, ऐसे ही लिखा जाता है। ठीक है, तो ये गलत नहीं है। जब आप शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो आगे जो है आपको उसका लिखना पड़ेगा। तो जो हमारा डीसी वोल्टेज सोर्स होगा उसके आउटपुट टर्मिनल पर हमारे कंटिन्यूअस डीसी वोल्टेज क्या होगा, प्राप्त होगा, या एक ऐसी युक्ति जो डीसी वोल्टेज को जनरेट करती है वो हमारा क्या हो गया, आपका डीसी वोल्टेज सोर्स हो गया। ठीक है, और एसी वोल्टेज सोर्स की बात करें तो जो डिवाइस जो है एसी वोल्टेज का क्या करती है, जनरेशन करती है, उसे हम एसी वोल्टेज सोर्स बोलेंगे। उसके टर्मिनल पर हमें एसी प्राप्त होती है, जब लोड कनेक्ट करते हैं तो उसमें एसी करंट प्रवाहित होती है। ठीक है, एसी करंट प्रवाहित होती है। हाँ, ये है कि डीसी के केस में जो है उसके टर्मिनल वोल्टेज, उसके टर्मिनल पर जो वोल्टेज प्राप्त होता है उसकी पोलरिटी रिवर्स नहीं होती है, उसकी पोलरिटी कांस्टेंट रहती है। ठीक है, डीसी के केस में उसकी पोलरिटी क्या होती है, कांस्टेंट रहती है, जबकि एसी के केस में उसके टर्मिनल पर प्राप्त एसी की जो पोलरिटी होती है वो एक पीरियोडिकली क्या होता है, रिवर्स होता रहता है। जैसे पहले पॉजिटिव हाफ साइकिल, फिर निगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर निगेटिव हाफ साइकिल से ऐसे आता रहता है ना, साइन वेव के रूप में चलता है। या और सारे वेव्स होते हैं, triangular wave, rectangular wave, square wave, तमाम सारी वेव्स होते हैं।
तो इसके बारे में पहले देख लेते हैं, फिर उसके बाद इसका सिंबल आपको बताएंगे, फिर इसका अंदर का कॉन्सेप्ट के बारे में भी आपको क्या करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, ठीक है। वोल्टेज सोर्स क्या होता है? वोल्टेज सोर्स वह युक्ति है जिसके टर्मिनल पर कंटिन्यूअस वोल्टेज क्या होता है, प्राप्त होता है। वोल्टेज सोर्स दो होता है, ठीक है, एक डीसी वोल्टेज सोर्स तथा एक एसी वोल्टेज सोर्स। वह युक्ति जिसके आउटपुट टर्मिनल पर डीसी वोल्टेज मिलती है उसे डीसी वोल्टेज सोर्स कहते हैं, और आउटपुट टर्मिनल पर लोड कनेक्ट करने पर डीसी करंट फ्लो होती है, ठीक है। जैसे सेल हो गया, हमारा सेल हो गया, बैटरी हो गया, डीसी जनरेटर हो गया, तो ये इसका क्या हो गया, एग्जाम्पल हो गया। अब बैटरी से भी हमें आउटपुट टर्मिनल वोल्टेज मिलता है, सेल से भी मिलता है, सेल के संयोजन से ही बैटरी बनता है। तो डीसी जनरेटर जो होता है ना, उसके आउटपुट पे भी हमें वोल्टेज ही क्या होता है, प्राप्त होता है, ठीक है। एक पेंसिल सेल, एक पेंसिल सेल का मतलब है कि एक आता है ना छोटा सा सेल, तो एक पेंसिल सेल का टर्मिनल वोल्टेज वोल्टमीटर की सहायता से माप कर देखेंगे तो वोल्टमीटर का पाठ्यांक 1.5 आएगा। एक जो पेंसिल सेल होता है, अगर उस सेल के, इस सेल का टर्मिनल वोल्टेज अगर मेजर करेंगे वोल्टमीटर की सहायता से तो उसका पाठ्यांक कितना आएगा, 1.5 आएगा। अतः सेल का, अतः यह सेल 1.5 वोल्ट का डीसी वोल्टेज सोर्स है। एक पेंसिल सेल होता है, ठीक है, इतना बड़ा होता है, तो अगर उसके टर्मिनल का वोल्टेज आप वोल्ट मीटर के माध्यम से क्या करेंगे, मापेंगे, मल्टीमीटर हो गया या किसी और के माध्यम से, तो वोल्ट मीटर के माध्यम से अगर मापेंगे आप तो उसका पाठ्यांक 1.5 वोल्ट आएगा, ठीक है। अतः आप कह सकते हैं कि यह सेल, यह पेंसिल सेल जो है 1.5 वोल्ट का डीसी वोल्टेज सोर्स है। अब डीसी इसलिए किया जा रहा है क्योंकि डीसी के टर्मिनल पर जो हमारी पोलरिटी होती है वो चेंज नहीं होती है, पोलरिटी हमारा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो एक प्रकार से ये एग्जाम्पल था, क्या हुआ, पेंसिल सेल उसका एग्जाम्पल है कि उसके टर्मिनल वोल्टेज पर मेजर करने पे 1.5 वोल्ट मिलता है। तो आप कह सकते हैं कि यह सेल जो है हमारा 1.5 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए वह युक्ति, यहाँ पर एक नोट करके लिख लीजिए थोड़ा, डीसी वोल्टेज सोर्स, सोर्स के आउट, आउटपुट टर्मिनल पर वोल्टेज की पोलरिटी चेंज नहीं होती है, नहीं होती है, ठीक है। वोल्टेज की पोलरिटी जो है चेंज नहीं होती है, ठीक, ये चीज़ आपको याद रखना है। अब वह युक्ति जो एसी वोल्टेज जनरेट करती है, ठीक है, उसे एसी वोल्टेज सोर्स कहते हैं, क्योंकि एक डीसी होता है एक एसी होता है। तो आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है, जैसे मैं लिखा हूँ एकदम ऐसे ही लिखना है। आ, तो एसी वोल्टेज सोर्स कहते हैं। इसके आउटपुट टर्मिनल पर प्राप्त वोल्टेज की पोलरिटी पीरियोडिकली क्या होती है, रिवर्स होती है। मान लीजिए अगर हम एसी सप्लाई होगा तो टर्मिनल पर जो हमारा टर्मिनल पर ये टर्मिनल पर यहाँ पर हमें एसी मिलेगा, वो एसी तो मान लीजिए साइन वेव के रूप में होगा, साइन वेव के रूप में होगा, या फिर आपका ट्रायंगुलर वेव के रूप में होगा, कुछ इस तरीके के, ठीक है, या फिर आपका स्क्वायर के वेव के फॉर्म में होगा, कुछ इस तरीके का, ठीक है, या फिर रेक्टेंगुलर होगा इस तरीके का, ठीक, कैसे भी हो सकता है, साटूथ हो सकता है। तो देखिए इसका पॉजिटिव या नेगेटिव पीरियोडिकली क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, इसकी पोलरिटी क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है। ये सब तो एसी ही है, ये सब क्या है, एसी है, ठीक है। तो वह युक्ति जो एसी वोल्टेज जनरेट करती है उसे एसी वोल्टेज सोर्स कहते हैं। इसके आउटपुट टर्मिनल पर प्राप्त वोल्टेज की पोलरिटी क्या होती रहती है, रिवर्स होती रहती है। जैसे अल्टरनेटर हो गया, अल्टरनेटर एक बहुत बड़ी मशीन होती है जो अल्टरनेटिंग सप्लाई का जनरेशन करती है, एसी वोल्टेज का जनरेशन करती है, ठीक है। अभी आप एसी पढ़े होंगे तो उसके बारे में आपको कुछ थोड़ा बहुत बताया गया होगा। अभी जो एसी थ्री फेज जनरेशन आप पढ़े हैं ना, थ्री फेज सिस्टम पढ़े हैं, तो उसमें थ्री फेज वोल्टेज जनरेट हुआ है, तो वो अल्टरनेटर के माध्यम से ही ऐसा हुआ है, ठीक है। और ऑसिलेटर होता है, तो ऑसिलेटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होती है जो डीसी को एसी में कन्वर्ट करती है, तो मतलब एसी जनरेट करती है एक प्रकार से, हाई फ्रिक्वेंसी की एसी जनरेट करती है। एक सिग्नल जनरेटर होता है, ये भी एसी जनरेट करता है, ठीक है। तो ये इसके क्या हो गए, एग्जाम्पल हो गए, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गई। तो ये वोल्टेज सोर्स का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था, जिसके बारे में जानना आपके लिए क्या है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये इसको मैं मिटा दे रहा हूँ और यहाँ पे ताकि मैं समझा सकूँ। अब देखिए वोल्टेज सोर्स में बहुत सारी बातें हैं कि जैसे हमारे पास कोई वोल्टेज सोर्स है, अब एक सेल है तो ये भी हमारा वोल्टेज सोर्स है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा सेल का एग्जाम्पल, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा आउटपुट टर्मिनल है, यही तो हमारा आउटपुट टर्मिनल है, और ये हमारा क्या है, वोल्टेज सोर्स है।
अब मान लीजिए ये जो वोल्टेज सोर्स है एक दशमलव पाँच वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है। जब इसके open circuit open circuit condition में जब यहाँ पर हम एक वोल्ट मीटर लगाएंगे, यहाँ पर जब एक वोल्ट मीटर लगाएंगे या मल्टीमीटर लगाएंगे तो ये जो वोल्ट मीटर होगा वो कितना मेजर करेगा, 1.5 वोल्ट मेजर करेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए ये सेल जो है 1.5 वोल्ट का है तो इसके टर्मिनल पर वोल्ट मीटर लगा करके जब वोल्टेज को मेजर करेंगे तो क्या होगा, हमारा 1.5 वोल्ट हमें क्या होगा, मिलेगा, ठीक है। तो बात आती है ना कि जब हम इसके टर्मिनल पर लोड को कनेक्ट करते हैं तब उस कंडीशन में इस टर्मिनल पर हमें कितना वोल्टेज मिलता है, हमें एक दशमलव पाँच वोल्ट ही मिलेगा कि उससे कम वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। तो मैं उसी की बात कर रहा हूँ। अभी अगर यहाँ पर हम वोल्ट मीटर को क्या कर दें, कनेक्ट कर दें, तो वोल्ट मीटर कनेक्ट करने पर अभी लोड नहीं कनेक्ट किए हैं, हमने केवल वोल्ट मीटर कनेक्ट किया है इसके टर्मिनल के वोल्टेज को मेजर करने के लिए। तो ये वोल्ट मीटर कितना रीडिंग देगा, एक दशमलव पाँच वोल्ट की रीडिंग देगा, ठीक है। तो एक दशमलव पाँच वोल्ट क्या होगा, रीड करेगा, क्योंकि अभी ओपन सर्किट है। तो open circuit voltage, open circuit voltage voltage या आपका no load voltage, no load voltage voltage, ठीक है, या इसी को ईएमएफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ईएमएफ बोलते हैं। तो ये कितना आ गया, 1.5 वोल्ट आ गया, क्योंकि जब वोल्ट मीटर के द्वारा हम इस टर्मिनल पर, इसके आउटपुट टर्मिनल पर वोल्ट मीटर लगा करके हमने मेजर किया, अभी लोड हमने नहीं दिया है, ठीक है, तो कितना आया, 1.5 वोल्ट आया। लेकिन अगर इसी के टर्मिनल पर हम कोई लोड क्या कर दें, कनेक्ट कर दें, कोई लोड क्या कर दें, कनेक्ट कर दें, तो ये मान लीजिए हमारा आर एल लोड है। अब यहाँ पे लोड कनेक्ट कर दिए, तो क्या अब इसके टर्मिनल पर हमें वोल्टेज एक दशमलव पाँच वोल्ट मिलेगा कि नहीं? भाई नो लोड की कंडीशन में तो कितना मिला, 1.5 वोल्ट मिला, लेकिन अब लोड कनेक्ट करने पर क्या अब यहाँ पर एक दशमलव पाँच वोल्ट मिलेगा? तो हम यहाँ पे जब वोल्ट मीटर लगा करके क्या करते हैं, मेजर करते हैं, तो हमने पाया कि अब यहाँ पर जो वोल्टेज मिलेगा लोड की कंडीशन में वो एक दशमलव पाँच वोल्ट से कम मिलता है, ठीक है। तो लोड की कंडीशन में, लोड की कंडीशन में टर्मिनल वोल्टेज वोल्टेज एक दशमलव पाँच वोल्ट से कम मिलता है, मिलता है। तो कम क्यों मिलता है?
अब मान लीजिए कितना कम मिला, ये तो नो लोड वोल्टेज है, तो नो लोड वोल्टेज का मतलब है कि 1.5 वोल्ट है, इसे ईएमएफ के नाम से जानते हैं। और लोड दे दिए तो अब लोड की कंडीशन में जो वोल्टेज होगा, तो लोड की कंडीशन में वोल्टेज हमारा 1.5 वोल्ट से क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो जितना कम होगा उतना वोल्टेज कहीं ना कहीं इसमें क्या हो रहा होगा, ड्रॉप हो रहा होगा। मान लीजिए लोड की कंडीशन में वोल्टेज कितना मिला आपका, 1 वोल्ट मिला, मान लीजिए 1 वोल्ट मिला लोड की कंडीशन में, लोड पर, लोड पर वोल्टेज कितना मिला, 1 वोल्ट मिला, ठीक है। और उसके बाद जो है हमारा ये नो लोड की कंडीशन में 1.5 वोल्ट मिला और लोड की कंडीशन में जो है 1 वोल्ट मिला। तो बताइए इस सर्किट में कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, कितना वोल्टेज का लॉस हो रहा है। तो 1.5 माइनस 1 वोल्ट बराबर 0.5 वोल्ट का ड्रॉप हो रहा है। तो 0.5 वोल्ट कहाँ पे लॉस हो रहा है, 0.5 वोल्ट कहीं तो लॉस हो रहा होगा। इसका मतलब है कि ये जो हमारा सेल है ना, ये सेल में भी जो है कहीं ना कहीं वोल्टेज हमारा क्या हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है। वोल्टेज सोर्स, ये जो वोल्टेज सोर्स है, वोल्टेज सोर्स का तो ये जो 1.5 वोल्ट इस पर लिखा रहता है ना, तो वो तो ओपन सर्किट वोल्टेज होता है। तो ओपन सर्किट की कंडीशन में करंट फ्लो नहीं करती है, तो करंट फ्लो नहीं करती है तो इस वजह से जो है हमारा टर्मिनल वोल्टेज इस सेल के ईएमएफ के बराबर हमें क्या होता है, मिलता है, ठीक है। अब होता क्या है कि जैसे ही लोड कनेक्ट करते हैं तो इसमें करंट फ्लो होने लगती है, तो करंट फ्लो होने लगेगी तो वोल्टेज सोर्स के अंदर ही जो है कुछ वोल्टेज क्या हो जाता है, ड्रॉप हो जाता है। क्यों? क्योंकि वोल्टेज सोर्स के अंदर कुछ न कुछ उसका इंटरनल रेजिस्टेंस होगा। जब इसका इंटरनल रेजिस्टेंस होगा तो क्या होगा, कुछ न कुछ वोल्टेज क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा। इसका जो एक्चुअल सर्किट होगा वो कुछ इस तरीके का होगा, ये है, ठीक है। ये क्या है आपका इंटरनल रेजिस्टेंस है, इंटरनल रेजिस्टेंस आर है। तो वोल्टेज सोर्स भाई वो तो आइडियल है नहीं, तो उसका भी कुछ न कुछ क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा। तो जब यहाँ पर हम लोड को क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर लोड को हम क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे, लोड हमारा क्या है, आर एल है। तब इसमें करंट क्या करेगी, फ्लो करेगी। इसमें करंट हमारी क्या करेगी, फ्लो करेगी। जब इसमें करंट फ्लो करेगी तो इसमें देखिए एक तो हमारा ये ईएमएफ हो गया 1.5 वोल्ट हो गया, फिर उसके बाद ये हमारा रेजिस्टेंस आर है। ये किसका रेजिस्टेंस है, इंटरनल रेजिस्टेंस है वोल्टेज सोर्स का। तो जब इसमें करंट जाएगी तो आई इंटू आर ड्राप होगा ना, आई इंटू आर ड्राप हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो 0.5 वोल्ट का ड्रॉप दिख रहा है ना, तो ये आई इंटू आर के बराबर है हमारा 0.5 वोल्ट।
और यहाँ पे मान लीजिए टर्मिनल वोल्टेज, ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमारा टर्मिनल वोल्टेज V मिल रहा है, टर्मिनल वोल्टेज V मिल रहा है। अब इसी में क्या करेंगे, इसी में आप क्या करेंगे, आप केवीएल लगा दीजिए। तो केवीएल लगाएंगे तो मान लीजिए ऐसे चल रहे हैं तो minus minus one point five volt, ठीक है। फिर करंट की दिशा में चलेंगे तो कितना आएगा, plus I into R drop आएगा, I into R, I into R voltage drop आएगा। फिर प्लस, यहाँ पे आपका प्लस होगा, यहाँ पे माइनस, क्योंकि इधर प्लस है इधर माइनस है, ठीक है। तो ये हमारा प्लस वी हो जाएगा, बीजगणित योग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, तो जो टर्मिनल वोल्टेज मिलेगा तो कैसे मिलेगा, इसको उधर ले जाइए तो 1.5 volt minus I into R, I into R बराबर आपका वी। तो ये हमारा टर्मिनल वोल्टेज मिल गया। तो टर्मिनल वोल्टेज V बराबर 1.5 वोल्ट माइनस I into क्या हो गया, आर मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं। तो आप सोचिए 1.5 वोल्ट तो हमारा no volt, no load voltage है। जब नो लोड होगा तो 1.5 वोल्ट हमें टर्मिनल पर क्या होगा, मिलेगा। लेकिन अब ये वाला जो वोल्टेज ड्राप है ना, तो ये अब जब टर्मिनल वोल्टेज हम मेजर करेंगे, टर्मिनल वोल्टेज मेजर करेंगे तो ये कितना मिलेगा, 1.5 माइनस क्या हो जाएगा, आई इंटू आर हो जाएगा। तो मतलब 1.5 में से आई इंटू आर क्या हो जा रहा है, घट जा रहा है। तो अब जो वोल्टेज मिलेगा वो लेस देन 1.5 मिलेगा। अगर आई इंटू आर क्या हो जाए, आई इंटू आर हमारा क्या हो जाए, आई इंटू आर बराबर जीरो हो जाए, तो जब जीरो हो जाएगा तो V बराबर 1.5 वोल्ट मिलेगा ना हमें। V बराबर कितना मिला, 1.5 वोल्ट मिलेगा। लेकिन अब ये वाला टर्म आ गया, ये वाला टर्म क्यों आ गया, क्योंकि इसका कुछ न कुछ क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस है, तो उसकी वजह से जो है लोड कनेक्ट करने पर उसमें करंट फ्लो हो रही है, जिसकी वजह से थोड़ा सा वोल्टेज उसमें क्या हो जा रहा है, ड्रॉप हो जा रहा है। तो I into R voltage drop हुआ, तो I into R voltage drop हो जाने की वजह से टर्मिनल वोल्टेज हमारा कम मिलेगा। मान लीजिए ड्रॉप कितना हुआ, आई इंटू आर बराबर अगर ड्रॉप मान लीजिए 0.2 वोल्ट हुआ, ठीक है, 0.2 वोल्ट या फिर 0.5 वोल्ट मान लीजिए, तो ये 0.5 इसमें रखेंगे तो बराबर रखेंगे 1.5 माइनस 0.5 बराबर 1 वोल्ट आ गया। मतलब टर्मिनल पर वोल्टेज कितना मिल रहा है, 1 वोल्ट मिल रहा है। एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको समझाया जाए तब की बात की जा रही है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि ओपन सर्किट वोल्टेज या नो लोड की कंडीशन में जब टर्मिनल वोल्टेज आप मेजर करते हैं तो बैटरी सेल का जितना वोल्टेज होगा उतना आपको क्या होगा, मिलेगा। अगर सेल 1.5 वोल्ट का है तो आउटपुट टर्मिनल पर आपको 1.5 वोल्ट क्या होगा, मिलेगा। लेकिन जब लोड कनेक्ट करते हैं तो हमें टर्मिनल पर 1.5 वोल्ट न मिल करके उससे कम वोल्टेज क्या होता है, मिलता है। कारण क्या है कि क्योंकि कुछ न कुछ वोल्टेज हमारा वोल्टेज सोर्स में ही ड्रॉप हो जा रहा है, ड्रॉप हो जा रहा है, ठीक है। किसकी वजह से ड्रॉप हो जा रहा है, उसके इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से उसमें क्या हो जा रहा है, ड्रॉप हो जा रहा है, ठीक। तो उसके इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से जब लोड कनेक्ट करते हैं तो उसमें करंट फ्लो होती है, तो उसमें I into R voltage drop हो जाता है, जिसकी वजह से लोड पर टर्मिनल, टर्मिनल वोल्टेज हमारा क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक। तो इसका मतलब वोल्टेज सोर्स का कुछ न कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगा जो उसके सीरीज में होगा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर क्या किया गया है, लिखा गया है, वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि लोड रेजिस्टेंस आर एल का प्रभाव, जब हम लोड को क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे, तो उसका क्या प्रभाव होगा वोल्टेज सोर्स पर, ठीक है। यदि हम 1.5 वोल्ट का एक डीसी सोर्स लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि इस सोर्स के द्वारा नो लोड की कंडीशन में आउटपुट टर्मिनल पर वोल्टेज मापा जाए तो वोल्टेज कितना आएगा, 1.5 वोल्ट आएगा। भाई नो लोड की कंडीशन माचेंगे, नापेंगे तो 1.5 वोल्ट आएगा, ठीक है। इसे ओपन सर्किट वोल्टेज या ईएमएफ कहते हैं। <clears throat> जब इसे आउटपुट टर्मिनल पर लोड रेजिस्टेंस आरएल कनेक्ट करके टर्मिनल वोल्टेज मापते हैं तो वोल्टेज का मान 1.5 वोल्ट से क्या आता है, कम मिलता है। अर्थात लोड कंडीशन में टर्मिनल वोल्टेज नो लोड की कंडीशन में टर्मिनल वोल्टेज से हमेशा कम आएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुछ वोल्टेज ड्रॉप सोर्स के अंदर हो जाता है, इसलिए टर्मिनल वोल्टेज लोड की कंडीशन में क्या होता है, कम मिलता है। इसलिए टर्मिनल वोल्टेज लोड की कंडीशन में क्या होता है, कम मिलता है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर लिखेंगे, अब इसी के आगे लिखेंगे, ठीक है, पॉइंट बना करके। <clears throat> वोल्टेज सोर्स में, वोल्टेज सोर्स, सोर्स में वोल्टेज ड्रॉप, वोल्टेज ड्रॉप सोर्स के इंटरनल रेजिस्टेंस के द्वारा होता है, इंटरनल रेजिस्टेंस के द्वारा होता है, ठीक है, इंटरनल रेजिस्टेंस के द्वारा होता है। वोल्टेज सोर्स में वोल्टेज ड्रॉप सोर्स के इंटरनल रेजिस्टेंस के द्वारा होता है। अब यहाँ पर लिखेंगे यह इंटरनल रेजिस्टेंस, यह इंटरनल रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, यह इंटरनल रेजिस्टेंस वोल्टेज सोर्स के सीरीज में होता है, सीरीज में होता है, सीरीज में होता है तथा वोल्टेज सोर्स के केस में, तथा वोल्टेज सोर्स के केस में, सोर्स के केस में इस इंटरनल रेजिस्टेंस का मान, इंटरनल रेजिस्टेंस का मान का मान बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। इस इंटरनल रेजिस्टेंस का मान बहुत कम होता है। और एक आइडियल वोल्टेज सोर्स का, एक आइडियल वोल्टेज सोर्स का, एक आइडियल, अब एक चीज़ और देखिए, तो इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से वोल्टेज ड्रॉप हो जा रहा है, जिसकी वजह से टर्मिनल वोल्टेज हमारा क्या हो जा रहा है, घट जा रहा है, ठीक है। तो लेकिन अब ये जो वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है ना, ये वोल्टेज सोर्स के केस में कम होता है, बहुत कम होता है, ठीक है, बहुत कम होता है। और आइडियल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो होता है और आइडियल वोल्टेज सोर्स का, वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो होता है, ठीक है। तो आइडियल वोल्टेज सोर्स होगा तो उसमें किसी प्रकार का कोई भी वोल्टेज ड्रॉप नहीं होगा, तो जो सोर्स का वोल्टेज होगा वही टर्मिनल पर भी मिलेगा, चाहे लोड आप कनेक्ट करें चाहे ना कनेक्ट करें, ठीक है। तो ये चीज़ है। तब वोल्टेज सोर्स का आप सिंबल बनाइए, ठीक है। सिंबल क्या होता है, क्योंकि वोल्टेज सोर्स का कॉन्सेप्ट तो आप लोग पढ़ चुके हैं, तो पढ़ चुके हैं, तो ऐसे केस में अभी इसको मिटा दे रहे हैं, उसका सिंबल बनाते हैं। एक आपका एसी वोल्टेज सोर्स होगा, डीसी। देखिए अब डीसी के केस में हम रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं ना, लोड रेजिस्टेंस, और एसी का केस होगा तो क्या होगा, इम्पीडेंस होगा, इसलिए एसी आपको पहले ही पढ़ा दिया गया। तो जैसे अगर डीसी वोल्टेज सोर्स है तो सबसे पहले तो हम डीसी पढ़ेंगे, ये माइनस है, ठीक है, ये हमारा हो गया। अब इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस इसी के क्या किसमें होगा, सीरीज में होगा। ये हमारा आउटपुट टर्मिनल है, ठीक है, ये हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस है। अब मान लीजिए अगर आप ये ओपन सर्किट है, नो लोड है, नो लोड, ठीक है। अब लोड की कंडीशन में अगर आप बनाएंगे तो लोड की कंडीशन में क्या होगा, नो लोड। यहाँ पर जो वोल्टेज मिलेगा आपका मान लीजिए वो आपका वी जीरो मिलेगा, V zero no load voltage मिलेगा। मान लीजिए ये वन पॉइंट फाइव वोल्ट का है, ठीक है, तो वन पॉइंट फाइव वोल्ट का है तो यहाँ पर जो वोल्टेज मिलेगा वो वी जीरो बराबर आपका वन पॉइंट फाइव वोल्ट मिलेगा, ठीक है, ये टर्मिनल पर मिलेगा, नो लोड की कंडीशन में है, ठीक। ये वोल्टेज सोर्स का आपका सिंबल है एक प्रकार से। अब लोड की कंडीशन अगर दिखाएं तो लोड की कंडीशन आपकी कुछ इस तरीके से होगी, ये प्लस होगा, ये है आपका इंटरनल रेजिस्टेंस है स्मॉल are, ठीक है। अब ये होगा। अब यहाँ पर लोड की कंडीशन है हमारा, भाई यहाँ पर तो हमारा आर एल लगा होगा ना, तो यहाँ पर जो वोल्टेज हमें मिलेगा वो वी वोल्टेज मिलेगा। क्या मिलेगा, वी वोल्टेज मिलेगा। तो ये मान लीजिए वन पॉइंट फाइव का है, तो यहाँ पर जो वी वोल्टेज मिलेगा उसका मान कितना आएगा। अब इसमें करंट भी तो फ्लो होगी, इसमें करंट फ्लो होगी, तो ये लोड की कंडीशन में है, लोड की कंडीशन, कंडीशन, ठीक है, लोड की कंडीशन। तो इसमें जो वोल्टेज निकल करके आएगा वो कितना आएगा, V बराबर आपका किरचॉफ का नियम लगा दीजिए, माइनस है तो माइनस फाइव वोल्ट आएगा, तो हम डायरेक्टली लिख देते हैं V बराबर आएगा one point five volt minus I, one point five volt minus I into R आएगा निकल के। ये हमारा टर्मिनल वोल्टेज निकल कर आएगा। आर हमारा क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक है, ये हो गया।